साबुदाने की फिला हर एक चड़ी तो चले शुरू करते हैं रैसिपी को यह 250 ग्राम साबुदाना इसे बिगा दिया था मैंने 2 घंटे के लिए और यह है रोस्टेट पीनट याने की बुने हुई मौंग फिली 200 ग्राम इसे हम दर दरा पीस लेंगे और इसे मैंने पीस लिय यहां एक पैन में मैंने तेन चमच घी ले लिया और इसमें डाला है एक चमच सोफ जी हां मैंने स्किप किया है जीरा को जगे डाला है सोफ और यह चार हरी मेर्जें कटी हुई और यह है करीपत्ता इसमें सॉफ का जो फ्लेवर है एक बार आप ट्राइज़ किजिए आपक अच्छा फ्लेवर है एक चुटकी मैंने इसमें हिंग डाल दिया है और यह कटा आलू दो बड़े आलू कटे बुए थे इसे हम इसमें भूनेंगे कम से कम तीन-चार मैंने जब ते किन का कलर गॉल्डर ब्राउन ना हो जाए फ्लेम को अपना मीडियम रखा हुआ है मैंने इसमें मैं थोड़ा सा सॉल्ट एट कर दूँगी ताकि जो कुकिंग की प्रोसेस है वो थोड़ी सी फास्ट हो जाए और यह तीन-चार ग्रीन चिली और मैंने एट कर दी है चोटी चिली थी इन्हीं मैंने टुकडों में काट लिया था क्योंकि मैं इसे बहुत स्पाइसी बना रही हूं आप स्पाइसी नहीं खाते हैं तो चिली को अपने अकोर्डिंग एड़्जस्स कर लें यह सोल्ट मैं शेऴ ढ़न गई थी अब डाल रहा हूँ risky यहां धेखिया जो अलू है इनका color change होल गया है अब डालेंगे wash is लॉन दुक shi करेंगे और इसके बाद हम इसमें एट कर देंगे जो साबुदाना हमने भीगोया हुआ था मैंने 250 ग्राम जो साबुदाना लिया था उसी के अंदर मैंने टू कप पानी डाला और आदे घंटे के लिए रख दिया था आदे गंटे बाद सारा पानी निकाल करके दो गंटे के लिए मैंने एक तरफ सारा साबुदाना रख दिया था उसके बाद मैंने यह प्रोसेस स्टा पानी मिला है सिर्फ एक चमच क्योंकि हमें साबुदाने की खिचड़ी एक दम खेली खेली बनानी है इस टीक ही नहीं होनी चाहिए और साबुदाना कच्छा भी नहीं होना चाहिए इसलिए थूड़ा सापानी एक और गेज को मैंने बिल्कुल कम कर दिया है अब मैं इसको ढ करेंगे तो यहां साबुदाना बहुत अच्छे से पक चुका है अब हम इसमें इट कर देंगे जो हमने मुंगफली भूनी हुई पीसी थी उसे रहे हैं आगे ब्चा और इसे की साथ में जाता है भन या पत्त अब ही से अहुत्य हैँ और इसमें पिते ऐसमें थुरण उद्हुर्टेट किया है सोल्ट के हैं इसनले क्वांटिटी को आप लगा कर दो कि हमें मैंसे कराका देंगे। मिक्स करने के बाद हम तीन मिनिट के लिए फिर से ही से भी कुल और लो फ्लेम पर कुक करेंगे अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज विंडो के जस्ट नीचे रेट कर का सब्सक्राइब बटन है उसे एक बार प्रेस कर दें उसे मेरा च प्लीज सब्सक्राइब बटन के पास में एक गंटी का बटन है उसे एक बार प्रेस कर दें उससे जब भी में कोई नया वीडियो श्याय करूंगे उसका नोडिफिकेशन आपको ज़रूर मिलेगा तो बनाए एंज्वी करें थैंक्स पो वुचिंग मैं वीडियो स्टे झाल